प्रतिश्थित परिवारों में से एक देवल परिवार के दो अनमोल रत्नों पर करेंगे आपसे इस खास पेशकश में हम चर्चा करेंगे उन मुश्किलों के बारे में जिसे ईशा देवल और सनी देवल ने महसूस किया है जिन मुश्किलों का सामना इन दोनों ने किया है इशा देवल से करते हैं शुरुवात इन दिनों इशा काफी ज्यादा चर्चा में है अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स को लेकर इशा के बारे में एक बात आपको बदा दे उन्हें एक खूपसूर्ती और अभिने की कला अपनी मा हेमा और अपने पिता धर्मेंद्र से विरासत के रूप में मिली और इसी वज़ा से इशा नहीं जब फिल्मी दुनिया में कदम रखा लोगों को उनसे काफी उमीदे थी अपसोस उन उमीदों पर शायद वो खरी नहीं उतर पाई उनकी फिल्में नहीं चली आखिर में उन्होंने फिल्मों से अपने आप को अलग कर लिया आप सब जानते हैं कि इशा फिल्मी परदे से दूर रहने के बावजूद भी सोशल मीदिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहती हैं हाल ही में उनका एक इंटर्वियू हुआ जहां उन्होंने अपनी जिंदगी के सबसे मुश्किल दौर के बारे में चर्चा की वो मुश्किल दौर जब ईशा देवल डिप्रेशन जैसी गंफीर बिमारी से जूच रही थी इशा ने बताया कि डिप्रेशन से जूचते हुए उन्होंने एक वक्त वो भी देखा है जब वो अपने पूरे परिवार के साथ बैचे थी और अच्छानक से इतने लोगों की भीड में रोने लगे डिप्रेशन से जूचना ईशा के लिए कितना ज्यादा दुखदई रहा है एमोशनल रहा है किस तरह की परिशानियों का सामना उस तोरान देवल परिवार ने किया सुनिये सरा बॉलिवुड आक्टर धर्मेंद्र और ड्रिंगल हेमा मालिनी की बड़ी बेटी ईशा देवल आज की तारीक में भी किसी पहचान की महताज नहीं है ईशा किसी ना किसी वजह से हमेशा चर्चा में रहती है और इस खास रिपोर्ट में हम आपको ईशा देवल की इस जिंदगी के सबसे बड़े दर्द के बारे में बताने जा रही है बता दे आपको ईशा दो बेटियों की मा है और दो बार मा बनने के खुबसूरत एहसास को उन्होंने महसूस किया है ईशा का डिप्रेशन में चले जाने वाला किस्सा हर जगा चर्चे बचोड़ता है और एक बार फिर से उन्होंने इसी किस्से पर चर्चा की है सबसे पहले आपको बता दे ईशा जो है वो दूसरी बेटी के जन्म के बाद पोस्ट पाटम डिप्रेशन का शिकार हो गई थी ईशा देओल अपनी बेटी मिराया के जन्म के बाद समझ नहीं पा रही थी कि आखिर उनकी जन्दगी में ये सब कुछ हो क्यों रहा है गौर हो की बच्चों के जन्म के बाद पोस्ट पाटम डिप्रेशन के द्वारा मा का कई बार इससे ग्रसित हो जाना आम बात है पोस्ट पाटम डिप्रेशन काफी खतरनाक हो सकता है अगर इसका इलाज सही समय पर ना किया चाए अगर सही समय पर ये बिमारी पकड में ना आए तो इससे काफी ज्यादा परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है इशा भी इस बिमारी की वज़ा से काफी ज्यादा परिशान रहने लगी थी ईशा को भी इस बिमारी की वजह से कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता था ईशा देओल खुद बताती हैं कि पोस्ट पार्टम डिप्रेशन का शिकार जब वो हुई शुरुआत में उन्हें नहीं पता था कि आखिर उनके साथ हो क्या रहा है शुरुआत में उन्हें नहीं पता था कि आखिर किस तरह की परिशानियों का सामना वो कर रही है ईशा कहती हैं कि बाद में आहिस्ता आहिस्ता उन्हें महसूस हुआ जब वो कहीं पर भी कभी भी रोने लगी जी हाँ, खुद ईशा बताती हैं कि कई बार भीर देखकर वो रोने लग जाती थी भीर देखकर उन्हें डर लगने लग जाता था ये डर उन्हें अंदर ही अंदर खाय जा रहा था ईशा ने अपने इंटर्वियू में बताया बेटी मिराया के जन्म के बाद जब मैं पोस्ट पार्टम रिप्रेशन में चली गई मुझे नहीं पता चल रहा था कि आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है भरी सभा में मैं रोने लगती चुप चाप सुस्द होकर बैट जाती मेरी माँ हेमा जो खुद दो बार माँ बनी है उन्हें एहसास हुआ कि मेरे साथ कुछ तो परिशानी है मेरी माँ को इस बात का एहसास हुआ कि कुछ तो है जो मुझे अंदर ही अंदर परिशान कर रहा है जसके बाद मेरी ममी तुरंत मुझे डॉक्टर के पास ले कर गई और डॉक्टर के पास ले जाकर उन्होंने मेरे टेस्ट वगेरा कराए डॉक्टर्स के साथ मुराकात करने के बाद मेरी बिमारी के बारे में पता चला उसके बाद मैंने तुरंत ट्रीक्मेंट शुरू कर दिया समय पर दवाईयां खाई और दवाईयां खाने के बाद काफी वक्त लगा मुझे अपनी जिंदगी में वापस लौटने में ईशा देवल बता दे आपको दो बेटियों की मा हैं और पोस्टपाटम डिप्रेशन वाला उनका ये जो फेस था वो काफी ज्यादा दरावना था आज ईशा इस डिप्रेशन से पूरी तरह उभर चुकी है मिराया और राध्या के साथ अपनी जिंदगी को इंजॉय कर रही है ईशा का एक इंटर्वियू सामने आया है जिसमें उन्होंने बताया है कि कैसे पती और बेटियों को साथ में मैनेज कर रही है ईशा बताती है कि ऐसा कई बार होता है जब मुझे काम से शेहर के बाहर जाना होता है भारत को काम से काफी ट्रैवल करना पड़ता है लेकिन हम दोनों हमेशा इसका ध्यान रखते हैं कि दोनों में से कोई एक बच्चों के पास जरूर रहे एक कपल के तौर पर हमें इसे ऐसे ही बैलन्स करना पड़ता है इशा कहती है मैंने जो किताब लिखी है अम्मा मिया उसमें मैंने मा बनने के खुपसूरत एहसास का जिक्र किया है मैंने मा बनने के बाद फेस की गई परिशानियों के बारे में चर्चा की है ये सीधे किताब मेरे दिल से आई है उस वक्त मुझे जो भी महसूस हुआ उसे मैं शेयर करना चाहती थी मेरे दिमाग में था कि बहुत सी महिलाएं भी इससे गुजरी होंगी जिससे मैं गुजरी हूँ और मैंने मेरे तरीके से इसके रास्ते निकाले मैं बस उन्हें शेयर करना चाहती थी मामा मिया करके ये जो किताब लिखी है ईशा ने इसमें ईशा ने पोस्ट पार्टम डिप्रेशन के बारे में बात की है अपने बच्चियों के बारे में बात करती हुई ईशा कहती है राध्या और मिराया ने मेरी जिंदगी बदल दी है मैं उन्हें पूरा क्रेडिट देना चाहूंगी अपनी बच्चियों की वज़ा से मैं पूरी तरह से एक अलग इंसान बन पाई हूं मैं अपना काम जारी रखना चाहती हूं बच्चियों को पूरा समय देना चाहती हूं इसलिए मैं उन्हें अपने साथ शूट पर ले जाओंगी जब भी समय मिलेगा उनके साथ समय बिताओंगी तो फिलहाल काम को और अपने प्रोजेक्ट को कुछ इस अंदाज में बैलन्स कर रही है ईशा देओल तो ईशा ने अपनी समझदारी के साथ वक्त रहते अपने परिशानियों को समझ कर डिप्रेशन का इलाज करवा लिया अब आगे पढ़ते हैं सनी देओल पर चलते हैं सनी हमीशा चर्चा में रहते हैं और हमीशा चर्चा में रहने वाले सनी जब से राजनीती के अखाणे में सक्रिये हुए हैं तब से काफी ज्यादा परिशानियों में फसे हुए भी दिखाई पड़ते हैं कभी फिल्मों को लेकर उनकी राजनीती अफेक्ट होती हैं, कभी राजनीती की वज़ा से उनका फिल्मी करियर डिस्टरब होता है तो इन सब के बीच पंजाब के गुर्दासपूर से सांसद सनी के गुमशुदगी के पोस्टर कई बार उनके संसदिये शेत्र में लग चुके हैं अब सनी अपने शेत्र में पहुँचते हैं, वहां के लोगों से इंट्रैक्ट करने के लिए और इस दौरान अपने आलोचकों को देते हैं मुँतोर जवाब, वो जवाब क्या रहा? सुनिये सरा साल 2019 में हुए लोगसभा चुनावों के दौरान सनी देओल ने भारतिये जनता पाठी की सदस्यता लेते हुए पंजाब के गुर्दासपूर से चुनाब लड़ा और जीता भी गुर्दासपूर के सांसत सनी देओल बने लेकिन उसके बाद इसकदर गायब हो गए कि सनी के गुमशुद्गी के पोस्टर्स उनके संसदिये शेत्र में लगने लगे सनी देओल की राजशनीती पर लोगों ने सवाल उठाना शुरू कर दिया सनी भले ही चार-पांच बार अपने संसदिये शेत्र का दौरा कर चुके हो लेकिन कभी पठानकोट की जनता के साथ बादचीत करने नहीं पहुंचे और इसलिए अकसर वहां उनकी गुमशुद्गी के पोस्टर लगते रहते हैं विपक्षी दल की ओर से सनी पर ये आरोप लगाया जा चुका है कि उन्हें अपने शेत्र की जनता की नहीं बलकि अपने फिल्मी करियर की चिनता है अब एक ना एक दिन सनी को इन सब आरोपों पर सफाई तो देनी ही थी, एक ना एक दिन सनी दियोल को इन सब मुद्दों पर बात तो करनी ही थी, तो सनी ने आखिर कार इस मुद्दे पर बात चीत की है, सनी की राजनीती पर जो लोग सवाल उठाते हैं, उनके बारे में हसते सनी ने कहा ये आप लोग करवाते रहोगे लोग करते रहेंगे मैं इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं बोलूँगा मैं अपना काम करता रहूँगा जिसको जो कहना है कहता रहे सनी देओल को लेकर खबर ये भी आई थी कि जिस तरह से वो अपनी गैर मौजूद की सत्र के दौरान भी दर्च कराते हैं जिस तरह से सत्र के दौरान भी वो हाजर नहीं होते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उनसे खफा हैं अब सनी ने साफ तोर पर कह दिया है कि जिसे जो कहना है वो कहता रहे मैं अपना काम करता रहूंगा बता दे आपको सनी देओल खाली में गुर्दासपुर पहुँचे और गुर्दासपुर पहुँचकर पठान कोट में धन्यवाद रैलियां उन्होंने की पठानकोट की जनता के साथ उन्होंने मुलाकात की जनता के बीच हाला कि इस तरह की शिकायत नजर नहीं आई सनी जैसे ही अपने कैम्प आफिस पहुँचे भीड उनकी एक जलक पाने के लिए बेताब नजर आई सनी ने लोगों को अपना प्यार दिया लोगों से प्यार के लिए ठीर सारा धन्यवात कहा तो फिलहाल सनी दियूल के साथ जो भी शिकायते लोगों को हैं वो शिकायते काफी हद तक यहाँ पर दूर होती हुई नजर आई है तो दोस्तो आज के लिए इस खास पेशकरश में इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात देदी ची मुझे इजासत नमस्कार